एलो फ्रेंड्स कैसे हुआ आप? जैमा टैरो में आपका स्वागत है जैमा टैरो आपका अपना टैरो Guys जैमा टैरो की जरुनिंग टोपिक है आज three day है वीरवार ज्यनिकि three day special reading है साइन भाबा जी के दिवियस संदेश इस संदेश को आप कोई सी कभी भी किसी भी टाइम देख सकता है कोई टाइम की पबंदी नहीं कोई जैंडर की पबंदी नहीं क्योंकि ये आपको गायरनेस देंगे साइन बाबा जी क्या आपकी लाइफ में क्या हो रहा है और किसके लिए आपको क्या करना है अगर आप किसी और इंजल्स को मानते हो तो आप ये reading वो मनमेदार के उस इंजल्स को ये देख सकते हो तो चलिए मैं शुरू करती हूँ दो लाइने साइं बाबा जी के उपर सत्गुरु मैं तेरी पतंग बाबा मैं तेरी पतंग हवा वी चक उड़ दी जा मांगी बाबा डोर हतो चड़ी ना मैं कटी जा मांगी साइया डोर हतो चड़ी ना मैं लुटी जा मांगी ओम साहिराम गाइज थ्रस्ड श्पेशल लास्ट टाइम मैं बूल गई थी लोगों के कमेंट में आया कि मैंडम आपने नहीं डाले तो आज मैंने सुबह सुबह उठके आपकी जेच्छा पूरी जी है देखते हैं साइं बाबा जी आपके लिए क्या कहने वाले हैं चलिए फर्स्ट कार्ट क्या है जीटा होली बुक्स ओम साहिराम बाबा जी कह रहे हैं अगर आपको कुछ सवालों के जवाब नहीं मिल रहे आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स चल रही हैं उतल पुतल हो रही हैं आप दिमागी तोर से परशान हों जो लोग दिमागी तोर से परशान है और किसी वक्त किसी चीज का रिप्लाई नहीं मिलता ये संदेशन लोगों के लिए है कि ये जो उतल पुतल है आपके दिल और दिमाग की है सवालों की नहीं तो इसलिए आप होली बुक्स पढ़िए जब ये होली बुक्स आप पढ़ेंगे न उसके अंदर ऐसे शिक्षा और ग्यान के बाते मिलेगी और बहुत सारे सवालों के जवाब मिलेंगे क्योंकि जो धार में किताब बे होती है न वो हमारे अंदर की गलतिया में हमें बताती है और साथ में ये भी बताती है कि हमें कैसे और क्या करना चाहिए ओम साहिराम चलिए देखते हैं सेकंड कार्ट को ओम सा है मेडिटेशन देखिए जहां बात हुई होली बुक्स की वहां आगया मेडिटेशन ओम साहिनाम तो बाबाजी ये भी कह रहे हैं कि आम में से कुछ लोगों को मेडिटेशन की बहुत जरूरत है जैसे मैंने कहा कि होली बुक्स पढ़नी जरूरी है वैसे ही मेडिटेशन की क्योंकि जब दिल और दिमाग में उलजने बढ़ जाती है जो लोगों के और जो लोग समझने और समझाने के काबिल नहीं होते हर वक्त मनों में उतल पुतल रहती है तो एक लाइफ में ठहराव होना बहुत जरूरी है जब हमारी लाइफ में ठहराव नहीं होता तो हम हमेशा वो चीज़े सोचते हैं जो हमें नहीं सोचने चाहिए तो उसके लिए क्या है? मेडिटेशन है आप लोग मेडिटेशन कीजिए देखिए कई चीज़े अपकी अपने आप सोलोनी शुरू हो जाएगी ओम साहिरा बाबा जी कह रहे हैं आप लोग परिशान हो मेडिटेशन का बुला होली बुक्स का बुला लेकिन जो रियाल्टी आपकी लाइफ में है आप उसको फेस नहीं कर पा रहे तो सबसे पहले तो आपको उन चीज़ों को फेस करना होगा समझना होगा भी हमारे हिसाब से कुछ भी चीज़ नहीं चलती आखिरकार डिवाइन ही सबसे बड़ा और चीज़े डिवाइन के टाइमिंग से चलती है तो सबसे पहले आप अपने डिवाइन पे मेरे पे बरोसा रखिए एक विश्वाश जो ऐसी चीज़ है जो सब कुछ इनसान को इनसान से और अमीदों से बांद के रखता है तो आपने मेरे पे बिश्वाश रखना है और रियालिटी को समझना है तब ही आपका मन में उथल पुथल जो है लाइफ में धेहराव है वो आना शुरू होगा ओम साहिराम ओम साहिराम बाबा जी कह रहे है आप मेंसे जो लोग बहुत ठक चुके हैं अपनी उमीदों जो आपके काम नहीं बन रहे जो आपके रिष्टे रुके हुए है जहां आप प्यार मुबत का चाहिए कोई और रिष्टा है जहां आपको ऐसे लगता है कि खतम सा हो गया है कुछ आपके कुछ करने के लिए रहा नहीं है तो बाबा जी कह रहे है वहाँ है जरूरत सर्विंग दा नेडिर की जरूरत मंदों की हेल्प कीजिए चैरिटी कीजिए जनी कि तब ही आपकी उन्चीजों की गुरूथ होगी जो लोग जिनके पास कप्ड़े नहीं है अपने कप्ड़े दीजिए उराने दीजिए नए दीजिए जिसके पास खाना नहीं है अनाज प्रवाइड कराईए मैडिसन से कोई इंसान परेशान है तो उसको मैडिसन दीजिए क्योंकि गाइस ये चीज़े हर बंदे को चाहिए होती है दवाई कपड़े और रोटी तो इसलिए जब ये चीज़े आप लोगों को जिनको हेल्प की जरूरत है करोगे तो आपके जो बंद रास्ते हैं खुलने शुरू हो जाएंगे और जो चीज़े हैं चाहिए बिजनस की चाहिए रिष्टों की वो गुरोथ होनी शुरू हो जाएंगे ओम साहिरा कार्मिक अकलिंदी ओम साहिरा ये जो आपके एंजल है बाबा जी है जो भी है जिस भी डिवाइन को मानते है उनके गाइडनस कह रहे है आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही है आपके लोग आप जैसे लोग कुछ कई कुछ कर रहे हैं तो उनको फुल फूरूट फुल रिजर्ट ने मिल रहे परिशानिया बढ़ती जा रही है तो ये आपके करमा क्लीन्ज हो रहे है जब खुशी खुशी में गलत करम हो जाते है तो जब वो क्लीन्ज होते हैं तो बहुत परिशानी देते है क्या होता है जब एक इनसान खुश है तो क्या करता है उसको सबसे बड़ी बात है उसको सामने वाले के परिशानी और दुख नजर नहीं आता, उसका मजाग उड़ाता है, उसको दुखी दे के खुद खुश होता है, तो वो भी अपने कर्मा कराब करता है, तो इसलिए ये जो परिशानिया हो रही है, ये क्या है? कर्मा क्लीन्स हो रहे हैं, जैसे वो इसे एक्सप्ट करी हैं वैसे इनको भी एक्सप्ट कीजिए ओम साइना बाबा जी कह रहे हैं साइलनस का मतलब चुप जब कुछ चीजे अपने अगोडिंग नहीं चलती रिप्लाई नहीं मिलते बिल्कुल सब कुछ सेनाटा हो जाता है हाथ पैल मारने के बाद भी कुछ आंसी लेनी हो रहा तो समझिए वो डिवाइन टाइमिंग नहीं आया है तो कुछ समय के लिए वहाँ चुप पी सान ले यानि कि स्टोप लगा दे चाहे वो रिष्टा है चाहे वो कैरियर है और शान्त हो जाईए क्योंकि जब आप शान्त होंगे उस दिमाग में बहुत कुछ ऐसा आएगा जो आपके हित में होगा ओम सहिरा चेंज कहते हैं अन्त बला तो सब बला डिवाइन कह रही है बाबा जी कह रही है आपकी लाइफ में चेंज बलाव क्या है पर्मानेंट कोई चीज ने रहती है अगर आप में से कुछ लोग ऐसे हैं किसी का कोई रिष्टा को गया है तब दुखी है किसी की जोब चली गई तब दुखी है किसी का कैरियर लोस में जा रहा है तब दुखी है तो किसी के दिन अच्छे आगे वो खुश है तो बाबा जी कह रहे ही कोई चीज पर्मानेंट नहीं रहती बदलाव जिन्दगी का प्रक्ति का नियम है वो कभी भी एक जैसा नहीं रहता जो चीजे आप खुशी के टाइम एक्सेप्ट करते हो वो ही आपको ये भी एक्सेप्ट करनी होगी ये चीज मान के चलनी होगी कि प्रक्ति का नियम है बदलाव एक जैसा अगर सब कुछ रहेगा तो हम कैसे रहेंगे अगर ये प्रक्ति एक जैसी रहेगी मान लीजिए जन्जरली तोर पे अगर सूरे सुरे सुबा छे बजे पांच बजे निकलता है दुबारा कभी डूबे ही ना लाइफ टाइम चलती जाएं तो क्या वन वीक तक भी दुनिया नहीं चलेगी वो बड़ेगा अपनी हीट देगा अगर चंदरमा रात को निकलता है उसकी जो ठंदीर है लगाता भी नहीं अंदेरा और ठंदीर लोग नहीं बरताश कर पाएंगे तो बदलाव जो है जिन्दगी का नियम है इस चीज को आपने समझ के चलना है और जब बदलाव आता है अच्छा बदलाव आता है तो आप लोग खुश होते हों बुरा बदलाव आता है तो आप दुखी होते हों तो प्लीज इन चीजों को समझ के चलिए कि प्रक्ति का नियम है बदलाव और इसको एकसेप्ट करना बहुत ज़रूर है तो ये थे साही बाबाजी के दिवयस संदेश जो आपको मैंने दिये आज की डिडिंग में अगर आपको पसान दाये हो तो कमेंट बॉक्स में ओम साहिर आम जरूर लिखना और ये वीडियो लाइक, शेर, कमेंट जरूर करना क्योंकि ये जो वीडियो है ये लव और रेलेशन्शिप की नहीं है ये वीडियो है इसकी सभी को जुरूरत है साहीं बाबाजी के guidance की सभी को जुरूरत है अब तक के लिए इतना ही मिलूँगी next reading में साहीं बाबा की वीरवार को यनि की त्रस्डिश पैचल को ओम साहीं राम